हेलो एंड वेलकम साथियों, स्वागत है आपका टारगेट फॉर IQ में। देखिएगा Bihar APO का कल जो आप लोगों का एग्ज़ाम हुआ है उसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ इस वीडियो में। साथ में रिजल्ट को लेकर भी हम बात करेंगे और सभी तथ्यों पर हम लोग बारीकी से चर्चा करेंगे। एक बात मैं सभी लोगों को बता दूँ कि ये जो वीडियो है एक्सपेक्टेड कट ऑफ इसमें है, जो आंकड़े हैं केवल अनुमान के तौर पर ही मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, जिससे आप अपने अनुमान के तौर पर मुख्य परीक्षा की तैयारी आप लोग कर सकें। तो इसमें सबसे पहली बात तो ये बता दूँ कि लगभग बाईस हज़ार बच्चों ने एग्ज़ाम ये दिया है, जो मुझे पता लगा है। ये मतलब लगभग में है संख्या, मतलब कंफर्म नहीं हो पाई है अभी। और वैकेंसीज तो आप लोगों को पता है कि पाँच सौ तिरपन वैकेंसी हैं, जो अब तक की बिहार इस तरह की जो वैकेंसीज आती हैं खासकर जुडिशरी से रिलेटेड, उसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। इससे पहले जब 2013 में ये एग्ज़ाम हुआ था तो जब कट ऑफ गई थी, उससे पहले जब प्री हुआ था Bihar APO का, तो वो 97 गई थी, जब निगेटिव मार्किंग भी नहीं थी। एक चीज़ और यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि जो आपका लॉ का पेपर है वो डेढ़ सौ मार्क्स का ही है। आ, भले ही क्वेश्चन पेपर पे इक्वल मार्क्स लिख रहा है, लेकिन जो नोटिफिकेशन है हमेशा वो वेरी करते हैं। तो नोटिफिकेशन में साफ-साफ लिखा है कि जो क्वेश्चन पेपर है वो डेढ़ सौ नंबर का होगा, यानी लॉ का क्वेश्चन 1.5 मार्क्स का है। ये यहाँ अपने दिमाग में रख लीजिएगा। वैसे इस पे ऑब्जेक्शन भी जा सकता है, रेट वेट भी इसको लेकर डल सकती है, ठीक है। कुछ चीज़ें अनुरूप नहीं रही हैं, खासकर जीएस का जो करंट अफेयर, GS paper का जो करंट अफेयर है आप लोगों का, अब असल में हुआ क्या, ये पेपर इन्होंने पहले ही बना के रख दिया था जब ये नोटिफिकेशन निकला था। एक बार इसकी डेट आई थी तो 2019 की ही सारी कटर करंट अफेयर इन्होंने इसमें दे दी है। बाकी जनरल साइंस बिहार सीजे के मुकाबले काफ़ी इजी थी, और हिस्ट्री भी, सॉरी ज्योग्राफी भी, पॉलिटी के क्वेश्चंस भी अच्छे थे। ओवरऑल अगर करंट अफेयर के इक्का दुक्का क्वेश्चंस को छोड़कर, और सॉरी करंट अफेयर के क्वेश्चंस को छोड़कर और इक्का दुक्का मॉडर्न हिस्ट्री और सॉरी हिस्ट्री के क्वेश्चन को छोड़कर पेपर भी आप लोगों का ठीक था। लेकिन यह है कि नेगेटिव मार्किंग होने की वजह से काफ़ी लोगों ने इसको अटैम्प्ट ही नहीं करा है या ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं कर पाए, ये सत्य है। लॉ का पेपर भी ठीक था आप लोगों का, जैसे कि आप बच्चे बता रहे हैं उसी के बिहाफ पे मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। और कट ऑफ जो है उसके दो रीज़न ये है, एक तो बच्चों का आ, कितने बच्चे हैं, और सबसे ज़्यादा कम जाने का एक रीज़न ये भी रहेगा कि वैकेंसीज बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अब क्योंकि बिहार सिविल जज की कट ऑफ भी आप लोगों के सामने आ चुकी है, उसी के बेसिस पे हम लोग यहाँ पर आप लोगों को डिस्कस करके बता रहे हैं। तो जनरल की जो कट ऑफ है वो हंड्रेड प्लस मान के चलेगा, प्लस माइनस फाइव में आपकी कट ऑफ रहेगी जनरल की, ये आप लोगों को बता दे रहा हूँ मैं।
जनरल की जो कट ऑफ है, अब इसमें जनरल फीमेल आप लोग पाँच पाँच नंबर का डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, जैसे जनरल फीमेल है। इसी तरह से एससी की कट ऑफ तो मैक्सिमम एट्टी रहेगी, मतलब इससे कम ही रहेगी, बिलो मैंने इसलिए जानबूझ के लिखा है कि ये मैक्सिमम है। बीसी की भी ये मैक्सिमम है। ईडब्ल्यूएस की एट्टी सेवन या मैक्सिमम जा सकती है तो नाइन्टी, बस ये कट ऑफ आपकी रहेगी, क्योंकि क्वेश्चंस अटैम्प्ट कम करें हैं और फिर निगेटिव मार्किंग है। और उसका दूसरा बड़ा ये है अपोजिट ही, अगर बिहार सीजी से कंपेयर करें कि वैकेंसीज का इतना सारा होना, पाँच सौ तिरपन वैकेंसी होना, ठीक है, तो ये भी बहुत बड़ा फैक्टर है यहाँ पर। बाकी आप लोग जो अपनी अपनी कैटेगरी से लाई कर रहे हैं, तो अगर गर्ल्स हैं तो वो आ, ये क्योंकि मैंने आ, मेल के हिसाब से बनाई है, तो आप पाँच पाँच नंबर इसके रिड्यूस करके उसको अपने कंपेयर कर सकते हैं। अदर कैटेगरी के जो लोग हैं वो भी आप लोग इससे कम में ही आपका प्री क्वालिफाई हो जाएगा, क्योंकि जो पेपर की जीएस पेपर को लेकर काफ़ी सारे लोगों का थोड़ा मॉरल डाउन हुआ है, ठीक है ना। बाकी आप देखते हैं, आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों के कितने क्वेश्चंस आए हैं, कितने जीएस में और कितने ला में। एक जब ऑफिशियल आंसर की आएगी तो हम लोग इस पर एक कट ऑफ की एक अलग से एक फिर वीडियो दोबारा से बनाएंगे, ठीक है ना। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.